अर्थ डे की इस idioms and phrases की क्लास में मैं पवन आपका स्वागत करता हूं। My dear, हम लोग रोज पांच idioms सीख ही रहे हैं, तो बढ़ते हैं आज की पांच idioms की तरफ। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम लोगों ने idioms and phrases की ये सीरीज लॉन्च की हुई है और इस सीरीज में आपको मिलता क्या है, पर डे पांच idioms मिलती हैं, पर डे पांच idioms. और ऐसी यूनिक Technique से मैं आपको उनको सिखाता हूं ना कि आपने अक्सर देखा होगा कि आप लर्न करते हो भूल जाते हो, याद नहीं होती, परीक्षा में आने के बाद फिर मामला पूरा गड़बड़ हो जाता है। लेकिन हम जो Technique यूज करके आपको पढ़ा रहे हैं ना, सिखा रहे हैं, इस Technique से you can't forget these idioms and phrases. तो हम बढ़ते हैं और सीखते हैं आज की idioms. हमारी जो फर्स्ट idiom है that is crocodile tears. Crocodile tears का मतलब क्या होता है? क्रोकोडाइल मतलब मगरमच्छ, टीयर्स मतलब आंसू, मगरमच्छ के आंसू गिराना। आपको पता है मगरमच्छ रोते नहीं, रोते नहीं का मतलब समझ रहे हो? उनके आंसू आपको जो गिरे हुए दिख रहे हैं ना कि मगरमच्छ के आंसू, क्योंकि वो हमेशा पानी में रहता है बेचारा, पानी में तो हमेशा उसकी आंखों से या हर बॉडी से उसके तो हमेशा ही पानी चूता रहेगा, तो लगेगा भैया बस रो रहा है कहीं, ये रो तो नहीं रहा है। तो मगरमच्छ के आंसू का मतलब होता है झूठा रोना, झूठा, ठीक। तो अगर कोई इंसान क्रोकोडाइल टीयर्स दिखा रहा है, यानी अगर कहीं पे लिखा है क्रोकोडाइल टीयर्स, तो समझो कि क्रोकोडाइल की आंसू तो कभी हमें देखने को मिल नहीं सकते, क्योंकि वो तो हमेशा पानी में रहता है, पानी में रहता है तो हमेशा पानी से लगा रहेगा, तो आंसू का थोड़ी ना कोई अन्य कलर होता है, पानी के जैसा ही तो होता है, तो समझ में नहीं आएगा, तो हमेशा रोता हुआ दिखेगा। हमेशा रोता हुआ क्या हो सकता है? नहीं हो सकता है। मतलब वो झूठा हमें दिख रहा है रोना, उसका उसका रोना क्या दिख रहा है? झूठा दिख रहा है। तो ऐसा आप समझो कि झूठी संवेदना अगर आपको कोई दिखाता है, झूठी सहानुभूति अगर दिखाता है, तो आप कह सकते हो कि वो हमें क्रोकोडाइल टीयर्स, ये क्रोकोडाइल टीयर्स दिखा रहा है ये। और क्रोकोडाइल टीयर्स को हम लोग इंग्लिश में कहते हैं to pretend to be sympathetic. To pretend मतलब बहाना करता है, सिंपैथेटिक बनने का वो बहाना करता है, आपके प्रति सहानुभूति दिखाने की बहाना करता है, दिखावा करता है। जैसे हमारे जो फॉल्स फ्रेंड होते हैं ना, वो कभी इससे चूकते नहीं है, हमेशा क्रोकोडाइल टीयर्स दिखाने से में आगे रहते हैं। मतलब कुछ भी हुआ, अरे यार मैं तो बहुत ये नहीं वो, ये क्रोकोडाइल टीयर्स जरूर दिखाते हैं, वास्तव में उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। याद रहेगी। आगे बढ़ते हैं, बर्ड्स आई व्यू। ये जो पक्षियां होती हैं, आपको क्या लगता है ये पक्षियां ऊपर ऊपर तो उड़ा करती हैं। अब ऊपर ऊपर जब उड़ती हैं तो इनकी आँखों से क्या एक दो चीजें दिखती होंगी? इनकी आँखों से आसमान से पूरा नीचे की जमीन बहुत ही ब्यूटीफुल व्यू में दिखती होगी, बहुत ही गजब की दिखती होगी, क्योंकि ये ऊपर से उड़ रही है तो बहुत ही दूरी तक ये देख सकती हैं जमीन की चीजों को। और क्या जो भी ये ऊपर से उड़ रही हैं, क्योंकि आसमान में टिकी नहीं होंगी, ये उड़ रही होंगी तो ये किसी भी चीज को गौर से देख सकती हैं? नहीं देख सकती हैं ना, बोलो। तो भैया बर्ड्स आई व्यू का मतलब इसीलिए कहा गया है सरसरी नजर से देखना, संक्षिप्त दृश्य। हम इंग्लिश में कहेंगे a view from high angle. अच्छा आप बताओ, पक्षियाँ क्या नीचे से देखेंगी? उड़ती हैं पक्षियाँ, पक्षियाँ उड़ती हैं तो वो ऊपर से, हाँ बैठती हैं माना मैं, लेकिन उनका मैक्सिमम काम उड़ना होता है, उनको उड़ना पसंद है, इसलिए हम उड़ने से तुलना करेंगे, ठीक है ना। तो बर्ड्स आई व्यू, वो ऊपर से उड़ती हुई जाती हैं भैया, तो वो ऊपर से उड़ती हैं तो इसलिए उनकी नजरों से जो दिखेगा वो ऊंचाई से तो दिखेगा ना, इसलिए a view from high angle को अगर कोई ऊंचाई से कुछ देख रहा है उसको कहते हैं बर्ड्स आई व्यू। इसी को कहते हैं कंसाइज व्यू, जनरल व्यू। सामान्य दृष्टि तो देखते हैं वो कौन सा बहुत गौर से, कौन सा बहुत बढ़िया चीज, मतलब बहुत क्लोजली देख पाएँगे, नहीं देख पाएँगे, जनरल व्यू रहेगा वो, सरसरी नजर से देखेंगे। फ्रॉम, जैसे कि from the airplane I had a bird's eye view of the city below. अब आप एयरप्लेन से उड़ रहे थे जब हम, तो हमने देखा सिटी का नीचे शहर का एक बर्ड्स आई व्यू देखा, मतलब ऊपर से मैंने देखा नीचे का एक बर्ड्स आई व्यू, सरसरी नजर से मैंने देखा, मतलब पूरा वहाँ का संक्षिप्त दृश्य किया, दृश्य का वर्ड, वर्ड, अ, मतलब मैंने संक्षिप्त दृश्य का मुझे दर्शन हुआ। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Take the bull by the horns, take the bull by the horns. अच्छा, बुल का सामना करो, टेक का मतलब यहाँ पे ले लो सामना करने से, ठीक है। टेक द बुल, बुल का सामना करना है, बाय द हॉर्न्स, किससे सामना? अच्छा, बुल को क्या होती है? सींगें होती है ना, बुल को सींग होती है कि नहीं होती? होती है। अच्छा, हमें बुल के, सांड के सींग से ही तो डर लगता है ना यार, क्योंकि वो सींग से मारेगा ना तो फिर कहाँ घुस जाए, क्या हो जाए, कुछ पता नहीं है। और आजकल तो आप देख ही रहे हो कि मैक्सिमम बुल्स कहीं ना कहीं देखने को मिल जाएँगे, कोई ना कोई वीडियो देखने को मिल जाता है जहाँ पे बुल्स लोगों को परेशान कर रखा है ये सींगों का प्रयोग करके। तो बुल की सींगों से तो डर लगता है, और अगर कोई बुल की सींग, बुल का सामना कर रहा है बाय द हॉर्न, हॉर्न से, उसको भी सींग है, अब सींग से ही अब बुल को सा-, बुल का सामना कर रहा है, सांड का सामना कर रहा है, तो आप क्या लगता है कि वो साहस से मुश्किल का सामना कर रहा है ना। वो बुल हमारे लिए क्या है? मुश्किल है। ये बुल जो हमारी इडियम है, बुल में, ये जो हमारी इडियम में बुल है, सॉरी बूढ़े हैं ना, जुबान फिसल जाती है बोलते बोलते, ठीक है। तो ये जो हमारी इडियम में बुल वर्ड है, ये समझो कि बुल वैसे भी सांड खतरा, खतरनाक होते हैं ना यार। कौन बहुत प्यारा सा होता है उसको प्यार आता है उस पर, नहीं, खतरनाक होते हैं, डर आता है। लेकिन अगर सिंह के साथ हम इस बुल का सामना करें तो शायद हम साहस से इसका सामना कर सकते हैं। तो इसीलिए take the bull by the horns का मतलब है साहस से मुश्किल का सामना करना, to face a difficulty courageously, to face a difficulty courageously. Life has taught me to take the bull by the horns. जीवन ने हमें मुश्किल का सामना करना साहस से सिखाया है। Life has taught me, life ने मुझे सिखाया है to take the bull by the horns, मुश्किल का सामना साहस से करना। हॉर्न्स मतलब साहस, बुल की जो हॉर्न्स होती है वही तो उसका सब कुछ होता है, वही तो उसका साहस होता है। बुल का मतलब मुश्किल होता है, बुल बहुत खतरनाक होते हैं, तो साहस से मुश्किल का सामना करना, टेक। ओके, नेक्स्ट इडियम है बटन वंस लिप। बटन का काम क्या होता है? कोई चीज बंद करना। बटन का काम होता है कोई चीज बंद करना ना यार। अगर बटन का काम होता है कोई चीज बंद करना, तो वंस लिप, किसी की लिप को बटन करने का मतलब क्या है? उसको चुप कराना। तो हम अगर किसी को कह रहे हैं कि अपनी अप, मतलब चुप हो जा, तो कह सकते हैं बटन योर लिप्स। क्या बोलेंगे? बटन योर लिप्स, अपनी जुबान बंद रखना। Button one's lip, keep silent, stop talking, button your lip while I am teaching. जब मैं पढ़ा रहा हूं तो अपनी जुबान बटन लगा लो, अपने होठों पर बटन लगा लोगे तो आपकी जुबान क्या, अपने लिप पर, लिप पर बटन लगाओ, जुबान बंद हो जाएगी ना। तो बटन योर लिप, जुबान बंद रखना, साइलेंट, स्टॉप टॉकिंग, याद रखना। आगे बढ़ते हैं dear. Burn the boat, burn मतलब जला देना, बोट का मतलब नाव, नाव को जला देना। अच्छा, अगर मैं नाव को जला दूंगा, मैं कहीं पे गया, नदी को पार किया, नाव से मैंने नदी को पार किया, और नदी को पार करने के बाद मैंने अपनी नाव को दिया जला। अब मुझे लौटना होगा, वहां पे जाने का रास्ता सिर्फ बोट थी और मैं उस बोट का प्रयोग करके गया और नद, जैसे ही पार कर लिया, मुझे लगा अब इसका काम है नहीं, मैं इसको देता हूं जला, और मैंने दिया उसको जला। अब जला दिया तो क्या करूंगा भैया, मुझे वापस आना पड़ेगा, तो क्या मैं आ पाऊंगा? बोलो, आ पाऊंगा? नहीं ना। तो भैया अगर आप अपनी नाव को जला दोगे, अगर आप अपने साधन को जला दोगे, अपनी जो भी चीज है जो आपके लिए बहुत उपयोगी है, बहुत जरूरी है, उस समय उसको खत्म बर्बाद कर दोगे, तो आप उस चीज का फायदा उठाना, उठाने लायक नहीं रहोगे। अब जैसे बर्न द बोट, तो बोट आने जाने में काम आती है, अब आने जाने में काम आती है, मैंने दिया जला, कहीं पे गया उसके बाद जला दिया, तो वापस आने के दरवाजे मेरे क्या हो गए, बंद हो गए। तो बर्न द बोट का मतलब होता है वापस आने के दरवाजे बंद कर देना। Leave no means of return, leave no means of return, वापस आने के दरवाजे बंद कर देना।
When I quit my job to start my own business, जब मैंने अपना खुद का बिजनेस शुरू करने के लिए अपनी जॉब को छोड़ा, it was like burning the boat. तो कुछ समय ऐसे लगा कि मैंने अब वापस जाने के दरवाजे क्या कर दिए हैं, बंद कर दिए, क्योंकि मैंने जॉब को रिजाइन दे दिया है। अब रिजाइन कर दिया तो वापस आने का दरवाजा क्या हो गया है, बंद हो गया है। मैंने बर्न को मतलब बोट को क्या कर दिया, बर्न कर दिया, जॉब को बर्न कर दिया, यानी वापस आने का दरवाजा मेरा बंद हो गया। समझ में आया है? आई होप डियर समझ में आई होगी। थोड़ा सा याद करिए और अधिकतम मैंने समझाया है। अगर आपको लगा कि मैंने आपको ये पांच idioms लर्न कराने में हेल्प करी है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो ताकि कल की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अगर आप पिछली वीडियोस को नहीं देखे हो तो प्लेलिस्ट में जाइए चैनल की, वहां पे सारी वीडियोस मिल जाएंगी, आप देख सकते हो, या डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां भी देख सकते हो। सिर्फ idioms and phrases ही नहीं, आप तो यहां English Depo पर सब कुछ सीखेंगे ना, complete English you will learn here. और ऐसे वंडरफुल वे में सीखेंगे ना, यानी वही टेक्निक, ऐसा सीखो कभी ना भूलो वाली टेक्निक से। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।